अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम क्लास सेकंड की हिंदी पढ़ेंगे, तो आप लोग ध्यान से देखिए। तो कल हमने पढ़ी थी पेज नंबर टेन का छोटे ई की मात्रा part two, lesson number two हमने पढ़ चुकी है। तो आज हम पढ़ेंगे छोटे ई की मात्रा, फिर से हम पढ़ेंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल कर पढ़ो और याद करो। आप लोगों को सिर्फ क्या करना है, पहले पढ़ना है, उसके बाद याद करना है। आप लोग ये कॉपी पर नहीं लिखेंगे, आप लोग को ये छोटा ई की मात्रा अच्छी तरह समझना है कि कैसे लिखते हैं और कैसे पढ़ते हैं। तो यहाँ से देखिए बच्चों, बोलकर पढ़ो और क्या करना है, याद करना है। पहले आपको बोलकर पढ़ना है, छोटे ई की मात्रा को अच्छी तरह समझना है, अच्छी तरह देखना है, तो इसके बाद याद करना है, कॉपी पर नहीं लिखना है। सिर्फ आप लोगों को ये क्या करना है, सिर्फ समझना है और याद करना है। देखिए बच्चों, ये क्या है, ब छोटे ई की मात्रा न, क्या है ये, भिन, ब ई न भिन। अब ये द छोटे ई की मात्रा ल दिल, द ई ला दिल। ग छोटा ई की मात्रा र गिर, ग ई रा गिर। क छोटा ई की मात्रा ल किल, क ई ला किल। र व, उसके बाद छोटा ई की मात्रा को पढ़ना है रवि, र व छोटा ई की मात्रा रवि। द छोटा ई की मात्रा न दिन, द ई न दिन। ख छोटा ई की मात्रा ल खिल, ख ई ल खिल। च छोटा ई की मात्रा र चिर, च ई रा चिर। ह छोटा ई की मात्रा ल हिल, ह ई ल आ हिला, सॉरी ह ई ल आ हिला। क व छोटा ई की मात्रा कवि, क पहले व पढ़ना है, उसके बाद छोटा ई की मात्रा को पढ़ना है कवि, क व ई कवि। न ई ब निब, म छोटा ई ल मिल। स छोटा ई रा सिर। स ई रा सिर। ग छोटा ई की मात्रा ल आ गिला। ग ई ल आ गिला। ह र छोटा ई की मात्रा। ह पहले र को पढ़ना है, फिर उसके बाद छोटा ई की मात्रा को पढ़ना है। ह र ई हरी। अब देखिए बच्चों अच्छी तरह। ब ई ना बिन, ब ई ना बिन, द ई ला दिल, द ई ला दिल, ग ई रा गिर, ग ई रा गिर, क ई ला आ किला, क ई ला आ किला, र व ई रवि, र व ई रवि, द ई ना दिन, द ई ना दिन, ख ई ला खिल, ख ई ला खिल, च ई रा चिर, च ई रा चिर, ह ई ला आ हिला, ह ई ला आ हिला, क व ई कवि, क व ई कवि, न ई बा निब, न ई बा निब, म ई ला मिल, म ई ला मिल, स ई रा सिर, स ई रा सिर, ग ई ला आ गिला, ग ई ला आ गिला, ह र ई हरी, ह र ई हरी। देखिए बच्चों अच्छी तरह आप भी पढ़िए साथ साथ में। ब ई ना बिन, ब ई ना बिन, द ई ला दिल, द ई ला दिल, ग ई रा आ, ग ई रा गिर, ग ई रा गिर, क ई ला आ किला, क ई ला आ किला, र व ई रवि, र व ई रवि, द ई ना दिन, द ई ना दिन, ख ई ला खिल, ख ई ला खिल, च ई रा चिर, च ई रा चिर, ह ई ला आ हिला, ह ई ला आ हिला, क व ई कवि, क व ई कवि, न ई बा निब, न ई बा निब, म ई ला मिल, म ई ला मिल, स ई रा सिर, स ई रा सिर, ग ई ला आ गिला, ग ई ला आ गिला, ह र ई हरी, ह र ई हरी।
आप लोगों को पहले आप लोगों को छोटा ई की मात्रा अच्छी तरह से समझना है, कैसे लिखते हैं। उसके बाद आप लोगों को स्वर और व्यंजन भी आनी चाहिए, तो आप लोगों को ये सारा आ जाएंगे। तो आप क्या करेंगे अभी, आप लोग ऐसा करिए बच्चों, पहले आप लोग पढ़ो, उसके बाद याद करो, उसके बाद कॉपी पर कॉपी पर रफ कॉपी पे आप लोग लिखो, छोटे ई की मात्रा कैसे लिखते हैं वो आप लोग समझो। ये आप लोगों के लिए आज क्या है, सिर्फ याद करने के लिए है, कॉपी पर लिखना नहीं है, सिर्फ आप लोगों को रफ कॉपी पर टेस्ट देना है। ये आज आप याद करेंगे।